हलो फ्रेंड्स वेलकम टू में तैमें वर्क चैप्टर की और जो की हमारा लाज टाइप चल रहा हो लाज टाइप के भी हमने 10 कोश्चन कंप्लेट कर लिए अब हम चलते हैं कोश्चन अम्मर 11 से इस वीडियो में हम कुछ कोश्चन देखेंगे फिर इसे फिनिस कर देंगे Okay friends, Kiran Publication की book है 876 Okay? फिर हम चलते हैं आपने Question No. 11 की Christmas Question No. 11 में क्या दिया हुआ है? देख लेते हैं और हमें किस प्रकार से solve काना वो भी सीक लेते हैं So Question No. 11 है यदि किसी machine में प्रतिक 10 गंते में 10 गंते क्या है? समय है के बट्टे 5 किलोबाट बिजली की खपत होती है ये काम हो गया ठीक है तो ऐसी तीन मसीनों में 10 गंटों में कितने किलोबाट बिजली की खपत होगी तो सिंपल कोशन है कि एक जो एक मसीन टी घंटों में जो है कितने की खपत कर रही है खपत यहां पर कर रही है के बट्टे 5 की कितने की के बाई 5 की और question ने बोला ऐसी ही तीन मसीन ऐसी ही तीन मसीन 10 घंटों में 10 hour में कितने किलो बाट खपत करेंगी तो हमें values निकालनी है x की ठीक है value निकालनी है x की finally calculate कर लेते अब एक काम करते हैं इस 5 को मैं नीचे से कहां ले जाओ उपर multiply में पहुचा दू ठीक है तो इसे में ले जाता हूँ उपर यहाँ पर लिख दिया है मैंने 5 बाकी हम calculate कर लेते हैं पांस से पांस दूनी 10 यह कितना हो गया 3 दूनी 6 यह t by k is equal to 6 by x x की value find out करनी है x का multiply इधर करूँगा तो कितना हो जाएगा x t is equal to k6 यह 6 के कोई दिक्कत नहीं तो x is equal to हमें निकालने हैं तो k6 by t यह क्या हो जाएगा इतनी क्लूबाट की बिजली की खपत हो जाएगी यह हमारा क्या हो जाएगा k6 by t हमारा answer होगा simple है अच्छा question है k6 by t मतलब option 3 हो जाएगा 11 का तीसरा बिल्कुल correct हो जाएगा यह 6 k बोलो यह फिर k6 बोलो कोई दिक्कत नहीं यह दोनों आपस में multiply में फटा फट से नोट कीजिएगा प्लीज प्लीज फ्रेंज अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो प्लीज सबसे पहले सब्सक्राइब कर लिजेगा मैं इस प्लास को जिससे की आने वाली वीडियो आपके पास notification अपडेट पहुंच जाए जो भी वीडियो हम यहां से से डालेंगे वह आपके पास तुरंत notification के रूप में आ जाएगे और आप अच्छे से अपनी study कर सकते हो ठीक है चलो तो फिर हम चलते हैं अपने question number 12 कि question number 12 में क्या दिया है कैसे solve परना है वो सारी चीज़ें सीख लेते हैं ठीक है friends ध्यान से देखिएगा question number 12 सिंपल तरीके से ही solve करेंगे ठीक है ध्यान से देखना यदि एक टंकक को एक पन्ना टाइप करने में चार मिनिट लगते हैं देखो एक टंटक को चार एक पन्ना टाइप करने में कितना एक पेज पेज क्या है मेरा काम है एक पेज पर टाइप कर रहा है कितनी मिनिट लगती है चार मिनिट लगती है ठीक है तो question ने बोला है कि तो दुपेर एक पीएम से दो पीएम एक पीएम से दो पीएम के बीच में कितनी मिनिट होगी बाई 60 मिनिट तो 60 मिनिट में एक पीएम की जरूरत होगी कितने टंकों की जरूरत होगी हम यहां पर कर लेते हैं ठीक है सिंपल कोशन की लेंग्विज से समझेगा दुबारा यदि एक टंटंक को एक पन्ना टाइप करने में चार मिनिट का समय लगता है कितने मिनिट का चार मिनिट का समय लगता है ठीक है अब उसके बाद बोला एक पी-एम से दो पी-एम के बीच में मतलब साथ मिनिट के अंदर 1080 page type करने के लिए कितने टंकक की जरूरत होगी देख लेते हैं तो फाइनली एक जिरो से एक जिरो काट देते छे से इसे काटेंगे तो कितनी बार जाएगा छे से जाएगा छै एकम छे बचे कितने चार बचे शे एट जा फोटी एट अब अब अठारे का मल्टीप्लय यहां पर करेंगे कि हमेसा काम नीचे होता है बाकी सारी चीज़ां उपर होती है या रुपे दिये गए कोशन में तो रुपे हम नीचे लेते बाकी सारी चीज़ां उपर बेचते थे मल्टीपल में ठीक है फड़ा वर से नूट कीजेगा तो आपस नम्बर हमारा हो जाएगा डी बिलकुल या दिया है कैसे सॉल्व करना है वो सारी चीज़ें देखने की कोसिस करते हैं ठीक है तो कोशन नम्मत तेरे दिहान से देखना सिंपल फॉम में ही सॉल्व करेंगे A, B और C कारे को 6 दिन में पूरा कर सकते हैं मतलब A, B, C तीनों मिलकर 6 दिन में कर रहे हैं A, B, C इस उकल डू सिक्स डेस में कवर कर लेते हैं एक काम कर लेते हैं यदि A, B, C तीन लोग है A, B से दुगनी तेजी से कार करता है तो एक ये काम करेगा तो ये दो करेगा कोशन क्या आंगे क्या कह रहा है और C से दिगनी तेजी से और C से दिगनी तेजी से भाई ये तीन तिगनी तेजी से काम कर रहा है अब यहाँ पर क्या है मैंने हमेशा आप से बोला है कि जिसके पास two values दो मान होते हैं वो हमेशा आपस में equal होने चाहिए तो देखिए जरा ये दोनों बराबर है नहीं है तो नीचे कर दू दो का multiply उपर कर दू तीन का लेकिन दो के साथ का जो अनुपात है उसमें भी करना होगा इसके साथ का जो अनुपात है उसमें भी तो कितना हो जाएगा दो तीन और छे ये हमारा अनुपात हो गया अब उसके बाद में total work निकालना total work निकालेंगे कैसे ABC तीनों की efficiency पता चल जाए efficiency में समय का multiply कर देंगे और ये तीनों की क्या है छमता निकलाई है 36,9,10,11 मतलब 11 का multiply अगर मैं 6 multiply 11 कर दू समय में चमता का multiply तो ये क्या निकल के आ गया मेरा total work total work कितना हो गया 66 तो total काम हो गया अब 66 काम को किस से करा रहे है वो हमें caution में देगा तो C अकेले उस कार को कितने समय में पूरा करेगा C की efficiency कितनी है तो ये क्या हो जाएगा हमारा answer हो जाएगा बहुत simple question है अच्छा question है आसानी से आप solve कर सकते हो जल्दी से note कीजिएगा प्लीज चलो फिर हम चलते हैं अपने next question question number 14 की और question number 14 में क्या दिया है कैसे solve परना है वो सारी चीज़े हम देखने की कोशिस करते हैं ठीक है कोशन number 14 है आपकी स्क्रीन पर ध्यान से देखिएगा simple question है अच्छा question है कुछ आदमी एक कारे को 60 दिनों में पूरा करते हैं भाई देखो कुछ आदमी है कुछ आदमी एक काम को 60 दिनों में पूरा करते हैं तो आगे question और बोलेगा वो देख लेते हैं यदि आठ आदमी और हो तो पहले एक्स आदमी थे अब आठ आदमी और आ गई आठ आदमी और हो तो दस दिन कम में पूरा हो सकता था मतला पहले काम हो रहा था आपाउस और साथ दिन में अब दस दिन कम में होगा तो ओगा कितने में पचास दिन में काम करते हैं यहां से और देते हैं अब कितना हो गया, यह हो गया, 6X is equal to 5X plus 5, 6, 40, तो इसी इदर लेकिया हुआ, तो X is equal to कितना हो जाएगा, 6 में से 5 गये, तो 1X बचा is equal to कितना हो जाएगा, 40, तो शुरुवात में कितनी आदमी थे, 40 आदमी थे, यह हमारा क्या हो जाएगा, सिम्पली आंसर हो जाएगा, समझ के, फटा फटसर नोट कीजिएगा, फ्लीज, चलो, फिर हम चलते हैं, अपने next question, question number 15 की, question number 15 में क्या दिया हुआ है, देख लेते हैं, ठीक है friends, तो question number 15 है, जहां से देखिएगा, simple form में ही solve करेंगे, आठ बच्चे और बारे आदमी किसी कार को नो दिन में पूरा कर सकते हैं, आठ बच्चे मतलब आठ चिल्डरन प्लस ना, नाइन में किसी काम को कितने दिन में कर रहा है, 8 बच्चे प्लस 12 आदमी किसी काम को 9 दिन में पूरा कर सकते हैं 9 days में complete कर रहे हैं आंगे देखते हैं question क्या कर रहे हैं प्रतेक बच्चे को कार आदमी की तुल्ना में दुगना समय लगता है मतलब प्रतेक बच्चे की जो छमता है एक चिडरन की एक आदमी से जो छमता होगी समय लगता है यहां क्या दिया गया दुगना समय लगता है तो मतलब आदमी से दुगना समय किसे लग रहा है बच्चे को तो भाई यह क्या है मेरा समय लग रहा है तो मतलब टाइम हो गया ठीक है यह मैं अकर टाइम है तो efficiency की बात करूंगा तो छमता कितनी हो जाएगी एक दो ये क्या होगे मेरी इफिसेंसी हो गई अब टोटल कार निकालना है टोटल कार निकालने के लिए सिंपली हम सॉल्व कर सकते हैं वो कैसे हैं सबसे पहला कॉश्चन यह देखो कि कुश्चन में कितने आदमियों से काम करवाए तो बारे आदमी उस कारू को कितनी दिन में करेंगे बारे आदमी में दो का गड़ा हो जाएगा लेकिन टोटल वर्क हो निकालने के लिए पूरी एक्क्विशन में मल्टिप्लाइ करना होगा आठ चिल्डरन ने आठ चिल्डरन का मतलब कितना 8 इंटू 1 प्लस यह कितना हो जाएगा बारे इंटू दो बारे इंटू दो ठीक है यह कितना हो गए यह तो आदमियों की छमता टोटल मिलाके हो जाएगी efficiency जो की total आदमी बारे आदमी और 8 बच्चोंगी कितनी हो रही है देखो 8 है कम 8 तो यह होगी बारे दुनी 24, 24 और 8 कितना हो गया 32, 32 इंटू 9 कर देंगे तो यह क्या निकल के आजाएगा मेरा total work वो कैसे क्योंकि यह मेरी efficiency बारे आदमी और 8 बच्चों की छमता है यह और 9 दिन में complete कर रहे हैं वो छमता में अगर हम समय का multiply करते हैं तो टोटल work के कुल कारे निकाल के देता है अब यहां पर 32 इंटू 9 ही में लिख देते हैं 32 इंटू 9 यह क्या एक कुल कार है तो अब इस काम को कौन कर रहा है बारे आदमी काम कर रहे है तो बारे इंटू करेंगे में की छमता कितनी है भाई दो है तो दो से multiply अब calculate कर लेते तो चार से काटेंगे 48 32 होता है चार ती यह बारे होता है ठीक है तीन से काटेंगे 33 का 9 हो जाएगा अब इस दो से काटेंगे 24 के 8 हो जाएगा चार ती यह कितना हो जाएगा बारे तो मतलब कितनी दिन में करेंगे 12 डेस में ही complete कर लेंगे यह क्या हो जाएगा मेरा answer हो जा लेंग्वीज का खेले लेंग्वीज बूलेगी उसी के अकोडिंग हमें एफिसेंसी और टाइम से खेलना है समझगे फटा बट से नोट कीज़ेगा प्लीज और प्लीज फ्रेंस अगर आप लोग इस चैनल पर नीव हो तो प्लीज सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीज़ेग फिर हम चलते हैं अपने QS16 के और QS16 में हमें क्या दिया है कैसे सूल परना है वो सारी चीज़ा सीखने की कोशिस करते हैं कुछ आदमी कोशनमर 16 है कुछ आदमी एक काम को 40 दिन में कर सकते हैं ठीक है language से तो हमें यहीं मिलता है यदी 8 आदमी और होते यदी 8 आदमी और होते तो 10 दिन कम में ही काम समापत हो जाता है 10 दिन कम का मतलब क्या है 10 दिन कम का मतलब है कितना 40 है 40 है 10 दिन कम में देखो ध्यान से क्या किया रहे है आठ आदमी और होते तो 10 दिन कम में समापत हो जाता तो मतलब कितने दिन में होता भाई 30 दिन में होता क्योंकि 40 से इदर कम करेंगे तो 30 हो जाएगा फाइनली एक 0 से 0 काट देते यह कितना हो गया 4X हो गया is equal to कितना हो जाएगा 3X plus 8 दिया 24 तो X is equal to कितना हो जाएगा भाई 24 हो जाएगा यह मतलब प्रारमिक में स्टार्टिंग में कितने आदमी थे भाई 24 आदमी थे तो हमारा option number कौन सा हो जाएगा करेक्ट सेकेंड वाला 16 का 2 एक दम करेक्ट हो जाएगा फड़ा फड़ से नोट कीजेगा प्लीज चलो तो फिर हम चलते हैं अपने question number 17 की और question number 17 में क्या दिया है देख ले थे किस प्रकार से solve करना वो भी सीख ले थे तो question number 17 ध्यान से देखिएगा क्या दिया हुआ है question number 17 है ए और बी सेस कार्रे को साथ दिनों में कर सकते हैं भाई सेस कार्रे को और हमें जो कार्रे दिया है भाई 37 बटे 100 कार्रे 37 मतलब ये 100 क्या है यहाँ पे total work है क्या है total work 100 हमेशा क्या है total work जो कि मैंने आपको percentage में बताया था नीचे बाली जो value होती है वो कुल value होती है total पूरी होती है 100 में से 37 काम तो पहले से हुआ है तो सेस कार्रे कितना बचा होगा माइनस करके देख लेंगे तो कितना बचे का 63 63 काम सेस कार्रे बचा और इस काम को दोनों मिलकर इस काम को A और B मिलकर सेस कार्रे को साथ दिनों में कर लेते है तो A और B की efficiency निकल के आएगी साथ नाम 63 यहाँ पे यह efficiency है किसकी A प्लस B की अब कोशन ने आंगे भी कुछ बूला हुआ वो धियान से देखेगा A द्वारा पांच दिन का कार B द्वारा चार दिन के कार के बरावर है संपूर कार को पूरा करने के लिए सबसे तेज गती वाला सबसे तेज कामगार कितने दिन में समाप्त करेगा अब सबसे पहले देखो यहां पर कोशन से हमें एफिसेंसी मिल जाएगी A द्वारा पांच दिनों का कार A का पांच दिन का कार बरावर है B का चार दिनों का कार B का चार दिनों का कार अब यहां पर यह रिवर्स हो जाएगा रिवर्स होने के केस में क्या होता है यह एफिस लड़ू बनाते हैं तो छमता किस की तेज होगी वह पांच वाले की तेज होगी वह एक दिन में पांच काम कर रहे हैं अब सबसे पहले कि यहां पर यह निकालने कि टोटल वर्क है कहां टोटल वर्क हमें दिया हुआ पॉश्चन में कितना है हंड्रेड अब यह टोटल वर्क है total work 100 को सबसे तेज गती वाला total work 100 को सबसे तेज गती वाला मतलब क्यों बी बी मतलब कितना 5 5 से बाग करेंगी तो कितने दिन में कर देगा 20 दिन में कर देगा तो यहाँ पे हमने इस वाली values का कोई रॉल नहीं लिया सिर्फ हमने यह चेक किया 5 और 4 9 होते हैं यहाँ पे A प्लस B का योक निकल के आगया 5 और 4 9 मतलब यह सिर्फ एक सैटिस्फाइ करने के लिए दे दिये values और कुछ नहीं है इसका रॉल ठीक है यहाँ पे जो 63 सट है 7 दिन है 9 efficiency इसका कोई भी रॉल नहीं है समझगे बस क्या करना है यहाँ पे जो दिन है उसके according हम find out कर लेंगे total work मैंने आपको पहली बोल दिया कि नीचे वाली value जो होती है total work होती है कुल कार होता है कुल कार में 37 कार हो चुका था उसके बाद में जो बचा 63 63 को भाग दिया हमने सास से तो 790 63 यह हमारा क्या हो जाएगा answer फटावर से नोट कीजेगा प्लीज तेज गति वाला पूछा है अगर तेज ए होता तो हम यहाँ से ए रखते नीचे तीक है तो option नमर हमारा जो सही हो जाएगा first बाला 17 का first बिल्कुल एकदम करेक्ट है चलो तो फिर हम चलते हैं अपनी question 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 number 18 के question number 18 में क्या दिया हुआ देख लेते हैं किस प्रिकार से solve करेंगे वो भी सीख लेते हैं ठीक है फ्रेंच द्यान से देखिएगा बहुत simple question है लेकिन थोड़ा सा हटके है ठीक हटके है तो हमें हटके ही solve करना होगा question क्या कह रहा है दीरू किसी मैदान के भाई इसमें तो मैंने आप लोगों को यहां पर बताये था कि यहां complete करने के लिए यहां इसका multiply इसमें करेंगे और भाग देंगे एसे एक से एक से divide करेंगे तो कितना हो जाएगा यह तो भाई 20A ही होगा ठीक है यहां पर जो है धीरू अकेला कितने दिन में कर रहा है 20A में complete कर और काकू मिलकर कार करते तो वही कार 60 मिनिट में मतलब कितनी दिर में 60 घंटों में complete हो जाता है ठीक है तो कोई दिक्कत नहीं अब देखो यहां पर अगर में 60 में से अगर में माइनस कर दू धीरू को अगर हम चाहें तो LCM लेकर भी कर सकते वहां से lengthy process हो जाएगी ठीक है म यहां पर simple way में कराने की courses करता हूँ अगर मैं धीरू इस में से गठा दू तो बचेगा कौन काकू काकू की छमता निकल के आ जाएगी तो देखो friends एक और तरीका होता है जो कि मैंने आपको एक या दोई question में कराया हुआ वही follow करेंगे यहां पर देखो simply हम 20A है अगर 20A द बनाना है एक दिन का काम यानि की चमता बनानी है या फिर एक दिन का काम बोल सकते हैं तो हमें बनाने के लिए सबसे पहले बड़ी value कौन से दीरू और काकू 60 दिनों में 60 घंटों में समाप्त कर रहें ठीक है 60 घंटों में समाप्त कर रहें और जे 20A में घंटे में समाप्त करने तो सबसे पहले एक दिन का एक घंटे का काम बनाने तो एक घंटे का काम बनाने के लिए एक बाई 60 एक के बट्टे में हो जाते एक बाई 60 ये एक गंटे का काम है इसमें कौन कोने भाई दीरू और काकू अगर मैं इसमें से धीरू माइनस कर दू धीरू का काम कितना है भाई दीरू का समय कितना दिया हो 1 बाई 20 ए simply हम अगर इसे solve परेंगे तो हमारा यहां से निकल के आ जाए है क्या टोटल मिलाके काकू की efficiency निकल के आ जाए है देख लेते हैं कितनी आती है कैसे आती है वो देख लेते हैं तो यहां पर देखेंगे सबसे पहले LCM ले लेंगे तो LCM कितना हो जाएगा सबसे पहले तो यहां हम solve परें 60 A ले ले लेते हैं यहां पर उपर कितना होगा 60 से divide करेंगे इसे तो A बचेगा यहां पर A minus है तो minus 20 से divide करेंगे कितनी बार जाएगा 20 थी यहां और A का भी 3 बार तो मतलब कितना हो जाएगा यहां पर 3 बार 3 का multiply एक में करेंगे तो A-3 हो गया अब यहां पर question क्या कह रहा है वो देख लेते हैं कि इसी काम को ये जो 1 गंटे का काुरा है किसका काकु कह? यो जो 1 गंटे का कार रहा है तróकrant अंगे क्या बोल रहा है वो देख लेते हैं कि काकु बोल रहा है तो काकू अकेला उसके कितने भाब को 20 घंटे में खोद सकता है तो एक घंटे में इतना खोद रहा है तो 20 घंटे में कितना खोद एगा तो A-3 20 का simply multiply कर देंगे बटे में कितना है 20 A तो simply 60 A तो यहाँ पर 60 A है finally calculate कर लेते 20 से काटेंगे 20 ती या 60 तो कितना हो जाएगा 3 A तो यहाँ से जो answer निकल के आएगा वो कितना आजाएगा A-3 by 3 A तो आप से request करो हूँ कि आप जो इसी pattern को follow कीजिए इस question पर तो आसानी से कर पाऊगे तो यहाँ पर धिरू था धिरू का 20 A घंटे हमने निकाले दिरू और काकू का मिलाके 60 घंटे थे अगर मैं 60 घंटों मैं इसे काकू का माइनस कर दूँ धिरू का माइनस कर दूँ तो बचे गा कौन काकू का 1 घंटे का काम बचे गा जब एक घंटे में इतना कर रहा है तो 20 घंटे में कि याओफ पिर हम चलते हैं अपने कोश्ट नमर 19 के वे कौश्ट नमर 19 में हमें क्या दिया है कैसे सॉर्व हाना वो सारी चीजें सीख लेते हैं ठीक है फ्रेंड नियान से देखिएंगे बहुत सिंपल वेसे ही सॉल्व करेंगे अच्छे से एकदम कॉश्ट नमर 19 में प्लस 16 बॉय 16 लड़के किसी कार्य को पांच दिनों में पूरा कर सकते किसी कार्य को पांच दिनों में पूरा कर सकते आंगी कॉशन क्या मूल रहा है वो देख लेते हैं 13 पुरुष 24 लड़के मिलकर 4 दिन में कर सकते हैं कितने 13 पुरुष 24 लड़के कितने 24 बॉय उसी का लड़के उसी कार्री को चार दिनों में पूरा कर सकते तो मल्टिप्लाई 4 और है फाइनली मल्टिप्लाई कर लेते हैं तो पांच का बारे पंजे साथ एम प्लस सोले पंजे असी बॉय इस गल टू तेरे चोक के बामन एम प्लस 24 चोक 96 बॉय अब फाइनली यहां पर कैलोकुलेट कर लेते हैं कितना हो जाएगा यहां से एम में से एम को गठा देते हैं तो कितना बचेगा सिम्पली आठ हेम इस गल टू इसे उधे ले जाएंगे तो बचेगा कितना सोले भी 8 ही कम 8 होता है 8 दुनी 16 होता है तो man ratio boy पूचा हुआ है man ratio boy कितना हो जाएगा man की जो efficiency पहले नंबर पर रखतो man बराबर कितना हो गया बाई 2 और boy बराबर कितना हो जाएगा एक तो दोनों का अनुपात पूचा है तो वो कितना हो जाएगा 2 ratio 1 हमारा answer हो जाएगा simply आप लोगोंने पहले से solve कर लिया होगा मुझे पता है simple question है फटा-फट से note कीजिएगा प्लीज ओके फिर हम चलते हैं अपने question number 20 की और question number 20 में क्या दिया हुआ देख लेते हैं simply 4 में एक तम perfect तरीके से ठीके त्यान से देखिएगा simple question है अच्छा question है और आप simple वी से ही solve कर सकते हो तो question number 20 है एक कार को बारे दिनों में पूरा कर सकता है बी 15 दिनों में 450 रुपी पे एका इस्सा क्या है तो ए जो बारे दिन में कर रहा है और बी जो वही कार कितनी दिन में कर रहा है simply 15 दिनों में कर रहा है बारे और पंदर का LCM लेंगे 60 हो जाएगा बारे पंजे 60 होते हैं पंदरे जो के 60 होते हैं A और B की छमताओं का अनुपात हम लिख लेते हैं पांच अनुपात 4 हो गया अब उसके बाद में 5 और 4 9 हो गया नौ बराबर हमें दी गई है कितनी रासी बांटनी है 450 नौ पंजे 45 एक बराबर 50 हो गया अब किसका पूछा है उसमें multiply कर देंगे तो question पूछा है इस दनरासी में एक का इससा एक के इससे के लिए simply 50 का multiply करेंगे 25 मतलब 2500 रुपया हमारा क्या हो जाएगा finally answer हो जाएगा समझ गए फड़ा फटस नोट कीजिएगा प्लीज ओके फ्रेंज फिर हम चलते हैं अम मुलाकत होगी आपसे next वीडियो में next question के साथ जब तक के लिए बाई take care अपना खयाल रखना और प्लीज अगर आप इस चैनल पर नहीं हों तो प्लीज सस्क्राइब कर लिजेगा में इस पेसर ग्लासिस को जिससे कि आपकी मेंच की प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएग ओके बाई